दोस्तों नमस्कार, SSC GD constable exam 2022-23 11 january 4th shift. तो चलिए पेपर हो चुका है, देखते हैं कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आपका एग्जाम नहीं हुआ है तो आपका एग्जाम किस तारीख को है कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। दोस्तों पहला क्वेश्चन, लोसोंग महोत्सव कहां मनाया जाता है, यानी किस राज्य में मनाया जाता है? तो उत्तर आएगा सिक्किम में मनाया जाता है। ठीक है, लोसोंग महोत्सव है ये प्रतिवर्ष सिक्किम में तिब्बती चंद्र कैलेंडर के 10वें महीने के 18वें दिन मनाते हैं, जो कि फसल के मौसम की शुरुआत का प्रतीक है। और यह त्योहार नेपाल और भूटान में भी मनाया जाता है। ठीक है, तो आगे आपका एग्जाम है तो ये क्वेश्चंस आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हैं और आपका एग्जाम हो चुका है तो आपने कितना अटेम्प्ट किया जरूर से बताना। ठीक है, अगला क्वेश्चन, 2020 में डांस के लिए यानी नृत्य के लिए पद्मश्री पुरस्कार किसे दिया गया? तो उत्तर आएगा राम सहाय पांडे को। 2020 में डांस के लिए पद्मश्री पुरस्कार राम सहाय पांडे को दिया गया। तो किस नृत्य के लिए दिया गया? तो उसका उत्तर आएगा राई नृत्य के लिए, यानी राम सहाय पांडे हैं ये राई नृत्य के लोक नर्तक हैं। ठीक है, तो राई नृत्य कहां है, कहां किया जाता है, किस राज्य में? तो राई नृत्य है ये बुंदेलखंड में प्रसिद्ध है, यानी ये बुंदेलखंड में किया जाता है। ठीक है, और यहां पे राम सहाय पांडे का जन्म किस राज्य में हुआ अगर ऐसे पूछा जाए तो ये हुआ मध्य प्रदेश में 11 मार्च 1933 को। अगला क्वेश्चन दोस्तों, यूपीएससी यानी संघ लोक सेवा आयोग संविधान के किस भाग में है? तो यूपीएससी संविधान के किस भाग में है? उत्तर आएगा भाग 14 में। संघ लोक सेवा आयोग एक संवैधानिक निकाय है। संविधान के भाग 14 के अंतर्गत अनुच्छेद 315 से 323 के बीच एक संघीय लोक सेवा आयोग और राज्यों के लिए राज्य लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान है। यूपीएससी भारत सरकार के लोक सेवा के पदाधिकारियों की नियुक्ति के लिए परीक्षाओं का संचालन करता है। अगला क्वेश्चन, 2018 एशियाई खेलों में कुल कितने खेल शामिल थे? तो उत्तर आएगा 40 खेल। ठीक है, 2018 एशियाई खेलों में कुल 40 खेल थे। तो ये खेल इंडोनेशिया के जकार्ता और पालेमबांग नगरों में 18 अगस्त 2018 से 2 सितंबर 2018 के दौरान आयोजित किए गए थे। ठीक है, इन खेलों में आ, इनमें आपके टोटल 40 खेल शामिल थे, जिनमें 65 प्रतिस्पर्धाएं आयोजित की गई। ठीक है, अगला क्वेश्चन, राघव चड्ढा के स्थान पर कौन नवनिर्वाचित हुआ? तो इनकी सीट पर, इनकी सीट की जगह कौन नवनिर्वाचित हुआ? आंसर आएगा दुर्गेश पाठक। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, रो के डायरेक्टर कौन है? तो रो के डायरेक्टर का नाम पूछा गया है, तो रो के डायरेक्टर यानी मुख्य निदेशक हैं सामंत गोयल। और रो का मुख्यालय कहां है? तो रो का मुख्यालय है नई दिल्ली में। इसका गठन सितंबर 1968 में किया गया था।
और रो का कार्य क्या होता है? तो रो का कार्य है जानकारी एकत्रित करना, आतंकवाद को रोकना और गुप्त ऑपरेशन करना इत्यादि। यानी रो है वो एक खुफिया एजेंसी है भारत की। ठीक है, अगले क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे प्रथम पंचवर्षीय योजना के बारे में एक क्वेश्चन फिर से पूछा गया है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस पर जोर दिया गया, यानी इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, एक आप ये मान सकते हैं। तो मुख्य उद्देश्य था आर्थिक विकास पर जोर, आर्थिक विकास पर जोर दिया गया। इसे भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय संसद में प्रस्तुत किया था। देखिए दोस्तों, जो भी आपके शिफ्ट्स के एग्जाम हो रहे हैं, जीके जीएस से आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। साथ ही हिंदी भी आपकी बिल्कुल नॉर्मल ही आ रही है, बस टाइम मैनेजमेंट का ध्यान आपको रखना है। एक दोस्तों चोल वंश में उपाधि से जुड़ा हुआ क्वेश्चन आया है, विद्यार्थी को एग्जैक्ट याद नहीं रहा, लेकिन इससे जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन पूछा गया है। तो चोल है वो प्राचीन भारत का एक राजवंश था और पल्लवों पर विजय पाने के उपरांत आदित्य प्रथम ने कोदंडराम की उपाधि धारण की। ठीक है, चोल वंश का क्वेश्चन आया है। इसके अलावा देखिए जिनका एग्जाम आगे होना है वो यहां पे एक बात का ध्यान रखें, शास्त्रीय नृत्य हो गए, अनुच्छेद हो गए, पंचवर्षीय योजना, प्रमुख महोत्सव और यहाँ पे खेल, इनसे जुड़े हुए क्वेश्चन हर शिफ्ट में आ रहे हैं, फिक्स है। तो देखिए अगर आप यहाँ पे अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इनका आपको ध्यान जरूर से रखना है। बाकी दोस्तों आपका एग्जाम हो चुका है तो आपने कितना स्कोर किया, यानी आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। आगे भी आप ऐसे ही डेली क्वेश्चंस की पीडीएफ देखना चाहते हैं इन क्वेश्चंस की, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दो ताकि आगे भी आप ऐसे ही वीडियोस देख पाए। Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।